दोस्तों, उत्तर प्रदेश में प्रवक्ता की नई भर्ती आने वाली है। इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रवक्ता भर्ती के लिए कौन-कौन अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं और किन अभ्यर्थियों को विशेष तौर पर इस भर्ती का फॉर्म भरना चाहिए, इस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहिए। तो वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर कर दीजिए। साथ में चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर शिक्षक भर्ती की सारी ऑथेंटिक अपडेट आपको दी जाती है। दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि उत्तर प्रदेश में एक यही एक ऐसी स्पेशल भर्ती है जिसमें बीएड की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। बाकी जितने भी भर्तियां सेंट्रल की होती हैं, अदर स्टेट की होती हैं, पीजीटी की यानी प्रवक्ता की, उन सभी में बीएड की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन उत्तर प्रदेश की इस पीजीटी भर्ती में बीएड की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो अगर आपका बीएड नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ पीजी क्वालिफाई किए हुए हैं, ठीक है, तो इस भर्ती में आप आवेदन कर सकते हैं। और ये आपके लिए एक आखिरी मौका रहेगा, एक तरीके से देखें कि पीजी के बेस पर आप प्रवक्ता बनने जा रही हैं। आने वाले टाइम पर इस भर्ती के बाद जो भी भर्तियां होंगी उसमें ये तो बात हंड्रेड परसेंट सत्य है कि यहाँ पर बीएड लग जाएगा। तो अगर आपके पास बीएड नहीं है और आप बिना बीएड के जॉब पाना चाहते हैं तो अंतिम मौका है, जी जान लगा दीजिए इस भर्ती में और यहाँ पर चयन ले लीजिए, नहीं तो फिर बाद में आपको बहुत पछताना पड़ेगा, आप एलिजिबल भी नहीं रहेंगे या फिर आपको बीएड करना पड़ेगा और फिर आप इस भर्ती में शामिल हो पाएंगे। ठीक है, तो ये बात स्पेशली मैं बता रहा हूँ जो लोग बीएड नहीं किए हुए हैं उनके लिए। ठीक है, अब यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ कि यहाँ पर देखिए जो प्रवक्ता भर्ती होती है, आप सब जानते हैं कि ये सब्जेक्ट वाइज एक तरीके से भर्ती होती है। इसमें जो है आपका सब्जेक्ट एक्सपर्ट होना ज़रूरी है, आपको सब्जेक्ट में डीप कमांड होना ज़रूरी है, तभी आप इस भर्ती को क्वालिफाई कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज जो eligibility criteria होती है वो क्या होती है वो भी मैं आपको बता दूंगा कि आप किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के टीचर बनना चाहते हैं, प्रवक्ता बनना चाहते हैं, तो क्या आपके पास अर्हता होनी चाहिए पीजी में, ग्रेजुएशन में क्या किन सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट होती है पीजीटी टीचर बनने के लिए, और पीजी में कौन से सब्जेक्ट होने चाहिए, क्या सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होना चाहिए, सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए आप लोग एंड तक देखिएगा, तभी सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। फिलहाल यहाँ पर आपको बता देता हूँ आयु सीमा कि यहाँ पर मिनिमम जो आयु होती है वो इक्कीस वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम का कोई अपर एज लिमिट नहीं है, आप साठ वर्ष से कम होने चाहिए तो इसमें आप आवेदन कर पाएंगे। ठीक है, अब ये जो भर्ती होती है प्रवक्ता की, इसमें आपको ग्रेड पे अड़तालीस सौ मिलता है। ग्रेड पे अड़तालीस सौ की जॉब है, सैंतालीस हज़ार छः सौ मिनिमम बेसिक बनता है। इसके बाद आपका हर साल इंक्रीमेंट टी ए डी ए वो अलग से मिलते हैं। तो इस तरीके से सैलरी बहुत अच्छी खासी बन जाती है। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि कितनी सैलरी मिलेगी तो आप हमारा वीडियो देख सकते हैं, पीजीटी का और टीजीटी का दोनों का मैंने वीडियो बनाया बताया हुआ है। लेकिन वहाँ पर क्या है, मैंने जो डीए हुआ है वो अट्ठारह परसेंट सत्रह परसेंट के आसपास बताया था उस वीडियो में, क्योंकि वो एक साल पुराना वीडियो है। उसमें आप डीए इकतीस परसेंट के हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं और आज का जो वेतन मिलेगा वो अपना चेकआउट कर सकते हैं।
तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज जो क्वालिफिकेशन है वो बताई गई है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हिंदी विषय को लेकर के, प्रवक्ता हिंदी। तो हिंदी विषय के जो लोग टीचर बनना चाहते हैं तो हिंदी में एमए होना चाहिए आपका, तथा संस्कृत के साथ बीए होना चाहिए। ये ध्यान से समझ लीजिएगा, अगर आप हिंदी से केवल एमए है, संस्कृत में बीए नहीं किया हो तो आप बिल्कुल भी आवेदन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। सारी चीज़ समझ लीजिएगा कि हिंदी में एमए तथा संस्कृत के साथ बीए अगर आपने किया हुआ है तो आप आवेदन कर सकते हैं। या फिर शास्त्री परीक्षा राजकीय संस्कृत कॉलेज वाराणसी, जो कि संपूर्णानंद विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है, यहाँ से किया हुआ होगा तब भी आप आवेदन कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर देखिए सेकंड नंबर पर बोला गया है कि कुछ स्पेशल बोला गया, तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। और थर्ड नंबर बता देता हूँ मैं आपको कि हिंदी में एमए के साथ साथ संस्कृत विषयों से स्नातकोत्तर परीक्षा उत्तीर्ण योग्यताधारी को इंटरमीडिएट कक्षा में प्रवक्ता पद पर सीधे नियुक्ति अथवा प्रवक्ता पद पर प्रोन्नति हेतु बीए में संस्कृत विषय की अनिवार्यता से मुक्ति रहेगी। यानी इस पॉइंट में ये बताया गया कि अगर आपने हिंदी और संस्कृत दोनों विषयों से पीजी किया हुआ, यानी डबल एक तरीके से पीजी किया हुआ होगा आपने, ठीक है, तो आपको बीए में संस्कृत की अनिवार्यता आपके ऊपर लागू नहीं होगी, ठीक है। और यहाँ पर देखिए अगर आप ये बीएड और एमएड पीएचडी बोला गया, ये वरीमान में बोला गया है, अधिमानी अर्थ में बोला गया है, मतलब ये कंपलसरी नहीं है। कंपलसरी केवल ये है अगर आपके पास ये चीज़ें वरीयमान अधिमानी अर्हता है तो आपको यहाँ पर पाँच दस नंबर का वेटेज मिल जाएगा। वेटेज कितना मिलता है, किन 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 डिग्रियों पर वेटेज मिलता है, इसका मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है। आप सर्च करेंगे कि टीजीटी पीजीटी बारह अंक AB Tech, ऐसे सर्च करेंगे तो हमारा वीडियो मिल जाएगा, उसको आप लोग देख सकते हैं, या फिर प्लेलिस्ट में जा कर के भी आप लोग देख सकते हैं। बात करें गणित विषय की, तो गणित विषय के लिए बोला गया है कि एमए या फिर एमएससी मैथ से आपका होना चाहिए, और प्रशिक्षण जो है यानी बीएड आपका वरीयमान है, मतलब अधिमानी में है, कंपलसरी नहीं है। पीजीटी में किसी भी सब्जेक्ट में बीएड जो है कंपलसरी नहीं है, अगर आपके पास है तो ज़रूर लगाइएगा, नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब बात करें गृह विज्ञान की, तो गृह विज्ञान में देखिए बोला गया है कि गृह विज्ञान में एमएससी किया हो आपने, या फिर गृह अर्थशास्त्र से एमएससी किया हो, या सॉरी गृह अर्थशास्त्र या गृह कला में एमए किया हो, इन तीन में से कोई भी डिग्री आपके पास है तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा बोला गया है कि गृह विज्ञान या गृह अर्थशास्त्र या घरेलू विज्ञान या गृह कला में प्रशिक्षित स्नातक, ठीक है, अगर आपके पास ये तब भी आप आवेदन कर सकते हैं। बात करें अंग्रेजी विषय की, तो अंग्रेजी विषय के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अंग्रेजी विषय में स्नातकोत्तर उपाधि आपके पास होनी चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए, ठीक है।
और अगर आपके पास एलटी डिप्लोमा है या बीएड है तो आपके पास वो अलग से बेनिफिट मिलेगा, उसको आपको प्राथमिकता दी जाएगी, ठीक है। अब बात करें यहाँ पर कला विषय को लेकर, तो कला विषय में काफ़ी सारी अर्हताएँ हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। सबसे पहले नंबर पर है इंटरमीडिएट आपने परीक्षा पास किया हो, ठीक है, और राजकीय कला और शिल्प विद्यालय लखनऊ ये का आर्ट्स मास्टर ट्रेनिंग सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही प्राविधिक कला अगर आपने इंटर में पढ़ा है और नीचे इनमें से कोई एक क्वालिफिकेशन आपके पास है तो भी आप आवेदन के लिए पात्र हैं। का खा गा गा में देखेंगे तो ड्राइंग अथवा पेंटिंग के साथ बीए किया है, ये कला भवन शांति निकेतन का फाइनल डिप्लोमा है, ये कलकत्ता की फाइनल ड्राइंग टीचरशिप परीक्षा आपने क्वालिफाई किया हुआ है। ये सारी चीज़ें हैं तो आप पीजीटी कला के टीचर बन सकते हैं। अब संस्कृत में बात करूँ, संस्कृत में अगर आपने एमए किया हुआ है, ठीक है, तो आप यहाँ पर बन सकते हैं संस्कृत के टीचर। अब बात करें वाणिज्य को लेकर के, तो केवल आप केवल आपने एम कॉम अगर किया हुआ है तो आप वाणिज्य के टीचर बन सकते हैं। इसी से तरीके से एग्रीकल्चर के टीचर बनना चाहते हो तो एमएससी एग्रीकल्चर आपके पास होना चाहिए, ठीक है। शारीरिक शिक्षा की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपका क्या है कि स्नातक पहली बात तो होना चाहिए। दूसरा बोला गया है कि मान्यता प्राप्त किसी भी संस्था से व्यायाम शिक्षा में डिप्लोमा अथवा अध्यापक प्रशिक्षण एलटी, ठीक है, महाविद्यालय से व्यायाम शिक्षा विशेष योग्यता होनी चाहिए। तो अगर आपके पास इसमें से कुछ भी है तो आप आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगला जो पॉइंट है वो है म्यूजिक को लेकर के। तो यहाँ पर देखिए म्यूजिक वादन और म्यूजिक गायन दोनों हैं, तो यहाँ पर अलग अलग क्वालिफिकेशन, वैसे मैंने म्यूजिक का अलग से वीडियो बनाया हुआ है, चाहे तो आप लोग उसको भी देख सकते हैं। आप लोग यूट्यूब में सर्च करेंगे TGT PGT music eligibility criteria, आगे AB TECH डाल देंगे तो हमारा वीडियो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, मैं बता देता हूँ आपको कि इन दो इनके लिए जो मांगी गई है संगीत में एमए, भारत खंडे विद्यापीठ लखनऊ की निपुण परीक्षा, प्रयागराज प्रयाग संगीत समिति इलाहाबाद की प्रवीण परीक्षा, या फिर माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट परीक्षा, और नीचे कुछ क्वालिफिकेशन दी गई, इसमें से कोई भी एक डिग्री, इनमें से कोई भी आपके पास है तो आप इसमें आवेदन करने के लिए पात्र हैं। इसमें भी बीएड वगैरह की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। अर्थशास्त्र की बात कर लेते हैं तो एमए आपका अर्थशास्त्र होना चाहिए, या फिर एम कॉम तथा अर्थशास्त्र सहित बी कॉम होना चाहिए, या फिर त्रिवर्षीय पाठ्यक्रम में अर्थशास्त्र में आप बी ए ऑनर्स होना चाहिए आपका, तो यहाँ पर आप कर सकते हैं। तर्कशास्त्र की बात करें तो यहाँ पर दर्शन शास्त्र में जो लोग एमए किए होंगे अथवा बीए ऑनर्स किए होंगे या फिर त्रिवर्षीय पाठ्यक्रम दर्शन दर्शन शास्त्र किए होंगे, वो लोग यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। नागरिक शास्त्र की बात कर लेते हैं तो एमए राजनीति शास्त्र आपका होना चाहिए, या फिर त्रिवर्षीय पाठ्यक्रम सहित राजनीति शास्त्र में बीए ऑनर्स अगर आपने किया तब भी आप आवेदन के पात्र हैं। इतिहास प्रवक्ता की बात करें तो इतिहास में एमए आपका होना चाहिए, या फिर प्राचीन भारतीय इतिहास में एमए होना चाहिए, या फिर बीए ऑनर्स जो आपका इतिहास में होना चाहिए, इसमें से कोई भी है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। भूगोल की बात करें तो भूगोल में या जिसने एमए किया है या फिर एमएससी किया हुआ है वो लोग यहाँ पर पात्र है, या फिर बीएससी ऑनर्स या बीए ऑनर्स आपने भूगोल में किया हो ती, तीन वर्षीय पाठ्यक्रम का, तो भी आप इसके लिए पात्र होते हैं। आपको बता दें उत्तर प्रदेश में ऐसी भर्ती होती है जिसमें बीए ऑनर्स या बीएससी ऑनर्स वालों को पीजीटी टीचर बनने का मौका मिलता है, बाकी किसी भर्ती में ऐसा नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा होता है, अगर आपने बीए ऑनर्स किया हुआ है, बीएससी ऑनर्स किया हुआ है तो आप पीजीटी टीचर बन सकते हैं। मनोविज्ञान की बात कर लेते तो एमए मनोविज्ञान से आपका होना चाहिए, या फिर आपने एमएड किया हो तो भी आप मनोविज्ञान के लिए पात्र हैं। सोशोलॉजी की बात करते हो तो एमए सोशोलॉजी आपका होना चाहिए, या फिर सोशोलॉजी में आपका त्रिवर्षीय पाठ्यक्रम के साथ बीए ऑनर्स होना चाहिए। सैन्य विज्ञान की बात कर लेते हैं, मिलिट्री साइंस में कई सारे कोर्सेस यहाँ पर दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए कई सारे कोर्सेस में बोला गया है नंबर एक पे डिग्री परीक्षा आपने सैन्य विज्ञान के साथ किया हो, जिसमें वैकल्पिक विषय के साथ स्नातक के रूप में आपने एक वर्ष के लिए कमीशन प्राप्त किया हो, ये आपके पास है, या फिर कम से कम तीन वर्ष की सेवा का भारतीय सेना का कमीशन प्राप्त अधिकारी हो आप वो, या फिर कोई यूओटीसी अथवा एम ए एफ अथवा एनसीसी अधिकारी आप रहे हों तो भी आप भर सकते हैं, या हाई स्कूल स्तर तक ज्ञान रखने वाला वायसराय कमीशन, ये कई सारी ELIGIBILITY CRITERIA यहाँ पर दी गई है। आप लोग इसमें से कोई भी है तो आप आवेदन कर सकते हैं। एजुकेशन की बात कर ले तो शिक्षा शास्त्र में अगर आपने स्नातकोत्तर उपाधि किया हुआ है, एमए किया हुआ है तो आप आवेदन कर सकते हैं। एमएड के साथ आपने बीए किया हुआ है या बीएससी किया हुआ है, यानी बीए बीएससी या एमएड किया हुआ है, तब भी आप शिक्षा शास्त्र के लिए आवेदन कर सकते हैं। या फिर एलटी अथवा बीटी अथवा बीएड के साथ मनोविज्ञान में एमए किया हुआ है तब भी आप आवेदन करने के लिए पात्र हैं। बात कर लेते हैं बायोलॉजी को लेकर के, तो वनस्पति विज्ञान अथवा जंतु विज्ञान में एमएससी आपने किया हो, ठीक है। इसके अलावा और भी कई सारी क्वालिफिकेशन यहाँ पर दी गई, इसमें से कोई भी आपके पास है तो आप पात्र होंगे। भौतिक विज्ञान प्रवक्ता के बारे में बोला गया कि एमएससी भौतिक आपका होना चाहिए, ठीक है। और किसी तरीके से केमिस्ट्री में बोला गया है कि रसायन विज्ञान में आपका एमएससी होना चाहिए, या फिर रसायन विज्ञान में अगर आपने बीएससी ऑनर्स किया हुआ है तब भी आप यहाँ पर पात्र होंगे। तो दोस्तों ये हो गई कुल मिलाकर के 22 विषयों की ELIGIBILITY CRITERIA। उत्तर प्रदेश में 22 विषयों पर ही भर्तियाँ आती, सभी की ELIGIBILITY CRITERIA मैंने आपको बता दिया है। अगर आप, अगर आप जानना चाहते हैं इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, चयन प्रक्रिया क्या होती है, तो इसके मैंने अलग से वीडियो बनाए हुए हैं, आप लोग चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दें टीजीटी पीजीटी दोनों भर्तियों की कई सारे विषयों की जो टेस्ट सीरीज है अवेलेबल है। AB TECH online test series app पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, प्रीवियस ईयर पेपर भी मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक दिया गया, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।